हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जीवेश और आज लेकर आ चुके हैं आपके लिए एक न्यू वीडियो। मुझे पता है कि यह बहुत टाइम बाद आई है तो अभी इसे स्टार्ट कर दें पार नज़र के। वह एक सुरंग नुमा रास्ता था। आम आदमी के लिए इस रास्ते से होते हुए जाने की मनाही थी, लेकिन छोटू ने एक दिन जाने की मनाही ले, मनाही थी, लेकिन छोटू ने एक दिन अपने पापा का सिक्योरिटी पास लिया और जा पहुँचा सुरंग में। फिर क्या हुआ? छोटू कितनी बार कहा है तुमसे कि उस तरफ़ मत जाया करो। फिर पापा क्यों जाते हैं? क्यों जाते हैं? मतलब इसमें कह रहे हैं कि कोई सीक्रेट रास्ता था, उसके कोई सारे मना करते जाने के लिए, लेकिन छोटू का मन में उत्सुकता थी। उन, उसे जानना था कि है क्या क्या तो चला गया। तो उसे कोई बोला कि छोटू कितनी बार क्या है कि तुम क्यों जाते हो? फिर वो कहता है कि पापा का आप, आप क्यों आप पापा क्यों जाते हैं फिर? उस तरफ़ रोज रोज उस हर रोज डेली पापा को काम पर जाना होता है। रोज़ाना यही वार्तालाप हुआ करता था छोटू की माँ और छोटू के बीच या छोटू के माँ और छोटू के बीच। उस तरफ़ एक सुरंग का रास्ता था और छोटू के पापा इसी सुरंग से होते हुए काम जाया करते थे। आम आदमी के लिए इस रास्ते से जाने की मनाही थी। चंद चुनिंदा लोग ही सुरंग के रास्ते का इस्तेमाल करते थे और छोटू के पापा इन्हीं चुनिंदा चुनिंदा लोगों में थे। मतलब उस पाथ रास्ते का कुछ ही लोग इस, इस्तेमाल करते थे, कुछ ही लोग यूज़ करते थे। आज छुट्टी थी और छोटू के पापा घर ही पर घर ही पर आराम फरमा रहे थे, मतलब आराम कर रहे थे उसके पापा, जैसे मेरी तरह, क्योंकि आज एग्ज़ाम नहीं है। हाँ, एग्ज़ाम से याद है, आप भी हम मुझे कमेंट में बताना कि आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं या नहीं। आज छुट्टी थी और छोटू के पापा घर पर आराम फरमा रहे थे। नज़र बचाकर चोरी छिपे छोटू ने अपने पापा का सिक्योरिटी पास हथियार लिया और चल दिया सुरंग की तरफ़। आज भी छोटू ने मन माना नहीं और आज भी वो अपने पापा का पास लेकर सुरंग की तरफ़ दोबारा हो गया, चल पड़ा। दोबारा अपने पापा की लेकर पास लेकर चल पड़ा। वैसे तो उनकी पूरी कॉलोनी की ज़मीन के नीचे बसी थी। हाँ, वैसे तो हाँ, हथियार और सुरंग की तरफ़। वैसे तो है ना, उनकी जो पूरी कॉलोनी थी ना, वो पूरी ज़मीन के नीचे थी। हाँ, उनकी पूरी कॉलोनी ही ज़मीन के नीचे बसी थी। यह जो सुरंग का रास्ता था, अंदर दिए जल जल रहे थे।
और प्रवेश करने से पहले एक बंद दरवाजे का सामना करना पड़ता था। दरवाजे में एक खांचा बना हुआ छोटू ने खांचे में कार्ड डाला, तुरंत दरवाज़ा खुल गया। छोटू ने सुरंग में प्रवेश किया, अंदर वाले खांचे में सिक्योरिटी पास आ पहुँचा। उसने उठा लिया। कार्ड उठाते ही दरवाज़ा बंद हुए। छोटू ने चारों चारों तरफ़ नज़र दौड़ाई। सुरंगनुमा वह रास्ता ऊपर की तरफ़ जाता था, यानी ज़मीन के ऊपर का तरफ़, ऊपर का सफ़र करने के लिए मौका मिला, मिल गया। मगर कहाँ? मौका हाथ लगते ही फिसल गया। सुरंग में जगह जगह निरीक्षक यंत्रों की जानकारी छोटू को नहीं थी, मगर छोटू के प्रवेश करते ही पहले निरीक्षण यंत्र संदेश शब्द मतलब वहाँ पे मतलब यंत्र में मशीन्स लग रही हुई, लगी हुई थी, कोई आना जाना, इस इतने छोटे कद का व्यक्ति सुरंग में कैसे आया? दूसरे निरीक्षण यंत्र ने छोटू की तस्वीर खींच ली। किसी एक निरीक्षण यंत्र केंद्र में तस्वीर की जाँच की गई तो खतरे की सूचना दी गई। इन सारी गतिविधियों से अनजान छोटू आगे बढ़ रहा था, तभी जाने कहाँ से सिपाही दौड़े चले आए। छोटे को पकड़कर वापस घर छोड़ आए। घर पर माँ छोटू का इंतज़ार कर रही थी। अब छोटू की खैरियत न थी। छोटू ने अपने पाप, अपने पापा न होते तो छोटू का बचना मुश्किल था। उसके पापा नहीं बचाते तो बच बहुत मुश्किल था। छोटू भी मैं इसे समझा दूँगा, फिर वह ऐसी गलती कभी नहीं करेगा। पापा ने छोटू को बचा लिया। छोटू, मैंने कहा था, मैंने काम, मैं काम करता हूँ न, वह क्षेत्र ज़मीन के ऊपर है, आम आदमी वहाँ नहीं जा सकता। आई थिंक वो ज़मीन के अंडरग्राउंड रहने वाले लोग हैं। एक बार वेट, मैं स्टार्ट करता हूँ। हाँ, माहौल माहौल ही नहीं सकता, क्योंकि वहाँ के माहौल में जी ही नहीं सकता कोई, वहाँ पे माहौल में जी नहीं सकता। तो फिर आप कैसे जाते हैं वहाँ? छोटू का सवाल लाजमी था। मैं वहाँ एक खास किस्म की स्पेस सूट पहन कर जाता हूँ। इस स्पेस सूट में मुझे ऑक्सीजन मिलती है जिसमें मैं सांस ले पाता हूँ। इसी स्पेस सूट की वजह से बाहर की ठंड में मैं अपने आप को बचा सकता हूँ। खास किस्म के जूतों की वजह से मैं ज़मीन के ऊपर मेरा चलना मुमकिन है। ज़मीन के ऊपर चलने फिरने के लिए एक विशेष प्रकार का परीक्षण दिया जाता है। छोटू सुन रहा था। पापा आगे बताने लगे, एक समय था जब अपने मंगल ग्रह पर सभी लोग ज़मीन के ऊपर रहते थे। ओके, चलो मैं आपको बता दूँ कैसी स्टोरी है। आई थिंक मुझे ऐसे लगता है, मान लो अर्थ के जो है ना अर्थ को छोड़कर मंगल ग्रह पे चले गए, यानी कि मार्स पर चले गए। मार्स से वो मार्स के नीचे रहने लग गए अंडर ग्राउंड हम्म। मंगल ग्रह पे सभी लोग ज़मीन के ऊपर रहते थे। किसी तरह यंत्रों की मदद से बैगर बैगर किसी खास किस्म की पोशाक के हमारे पुरखे ज़मीन की रहा करती थी, लेकिन धीरे धीरे वातावरण में परिवर्तन आने लगा। कई तरह के जीव धर, जीव धरती पर रहा करते थे। एक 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 के बाद एक सब मरने लगे। इसी परिवर्तन के जड़ में सूरज की परिवर्तन, सूरज रोशनी मिलती है मिलती है, उष्ण मिलती है। इन्हीं तत्वों से जीवों का पोषण होता है। सूरज में परिवर्तन होते ही प्राकृतिक संतुलन बिगड़ गया। प्राकृतिक में बदले रूप का सामना करने में यहाँ से पशु पक्षी, पेड़ पौधे, अन्य जीव खत्म हो गए। अपने तकनीकी ज्ञान के आधार पर हमने ज़मीन के नीचे अपना घर बना लिया। ज़मीन के ऊपर लगे विभिन्न यंत्रों के सहारे हम सूर्य शक्ति, सूर्य गर्मी का इस्तेमाल करते हैं और इन्हीं यंत्रों के सहारे हम ज़मीन के नीचे रहे। यंत्र सुचारू सुचारू रूप लेते हैं। इसी, इसके लिए बड़ी सतर्कता बरतनी पड़ती है। मुझे मुझे जैसे कुछ चुनिंदा लोगों इन्हीं यंत्रों का अध्ययन करते हैं। बड़ा हो जाऊँगा तो मैं भी यही काम करूँगा। छोटू ने अपनी मंशा ज़ाहिर की। दूसरे दिन छोटू अपने पापा, छोटू के पापा काम पर चले गए। देखता हूँ, देखो तो कंट्रोल रूम का वातावरण बदला बदला सा था। शिफ्ट खत्म हो गया था। घर पर स्टाफ के प्रमुख ने टीवी स्क्रीन की तरफ़ इशारा किया। स्क्रीन पर बिंदु झलक रहा था। वह बताने लगा, यह कोई आसमान का तारा नहीं, क्योंकि कंप्यूटर में पता चल रहा था कि यह एक जगह है अडिग अडिग नहीं, अडिग रहा है। पिछले कुछ घंटों के दौरान इसी, इसने अपनी जगह बदल बदल ली है। कंप्यूटर के अनुसार हमारी धरती की तरफ़ बढ़ा चला आ रहा है। हाँ। फिर इसने जगह बदली तो हमारी धरती की तरफ़ आ रहा है ये। हाँ तो मुझे तो ये कहानी बहुत दिलचस्प लग रही है। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।